Welcome to Lily artist fabric works. Fabric painting class for beginners की ये सेकेंड वीडियो है। फर्स्ट वीडियो में मैंने आपको ट्यूलिप ड्रॉ करके और पेंट करके दिखाया है। ये है, आप ये वीडियो देख सकते हैं। ये सारी चीज़ें बाद में मैं प्लेलिस्ट में ऐड कर दूँगी तो वहाँ से आप आसानी से देख सकते हैं। आज हम देखेंगे कि हम रोज़ को ड्रॉ कैसे कर सकते हैं और बहुत ही ब्यूटीफुली पेंट कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको ड्रॉ करूँगी। मैं पेंसिल से डायरेक्ट ड्रॉ कर रही हूँ क्लॉथ पे, लेकिन अगर आपका हैंड सेट नहीं है तो फिर आप पहले कहीं पेपर पे ड्रॉ करेंगे और ट्रेसिंग पेपर की हेल्प से इसको ट्रांसफ़र करेंगे। आपको ट्रांसफ़र कैसे करना है ये इन चीज़ों में प्रॉब्लम है तो आप एक दो दिन पहले जो वीडियोस मैंने डाली है उसको देखिए, उसमें मैंने आपको अच्छे से बताया है। जो पर्पल लिली मैंने बताई है उसमें भी मैंने आपको ट्रेस करके दिखाया है। और अगर आपको वीडियोस नहीं मिल रही तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको दे दूँगी लिंक। तो आपने देखा इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप हम बहुत ही ब्यूटीफुल सा रोज़ ड्रॉ कर लेंगे। और अब मैं इसको पेंट कर रही हूँ। इसको पेंट करने के लिए मैं बहुत ही यूनिक कलर कॉम्बिनेशन यूज़ कर रही हूँ। इसी तरीके से मैंने ये वाला हिबिस्कस पेंट किया है, तो आप इसको भी देख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं ऑरेंज कलर फिल करूँगी, फिर मैंने लिया रेड कलर और जो स्पेस बचा हुआ था मैं वहाँ पे अच्छे से आउटलाइन करते हुए कलर लगा दूँगी। अब देखिए इस तरीके से है। अब इसको हम क्या करेंगे, मिक्स करेंगे, अच्छा सा स्मूथ करेंगे, ठीक है। अब देखिए दोनों के लुक में आपको डिफरेंस दिख रहा है। अगर मैं वैसे छोड़ देती तो वो कैसा लग रहा था और अब कैसा लग रहा है।
इस वीडियो में मैंने जो आपको रोज़ ड्रॉ करके दिखाया और पेंट करके दिखा रही हूँ, वो मैं थोड़ा सा आपको डिफरेंट दिखा रही हूँ, यूनिक दिखा रही हूँ। ये मैं नहीं बोलूँगी कि ये बहुत ही बेसिक है, बट ये बहुत ही डिफरेंट है। अगर इस तरीके से आप पेंट करेंगे तो आपको एक यूनिक स्टफ़ मिलेगा। अब अगर आपको रेड और वाइट पे चाहिए तो ये वाली वीडियो देखिए, और ये मैंने जब पहली बार बिगनर सीरीज़ बनाई थी तो उसमें आपको बताया था। और जो सिंपल रोज़ है इसके लिए आप ये वाली देखिए, ये पिंक वाली रोज़ की वीडियो, इसमें मैंने आपको एक्सप्लेन भी अच्छे से किया, आप ड्रॉ भी अच्छे से कर सकते हैं। और अगर आपको छोटे रोज़ की design देखनी है तो ये देखिए, इसमें मैंने आपको ड्रॉ करके और फ़ौरन पेंट करके दिखाया है, फिर उसमें मैं ऐड करते चली गई थी, तो आप ये वीडियो भी देख सकते हैं। मैंने रोज़ पे बहुत सारी वैरायटीज़ पेंट करके दिखाई है, इसलिए मैं आपको इस सीरीज़ में ये वाला फ्लावर ड्रॉ करके दिखा रही हूँ, जिसका साइज़ भी मैंने थोड़ा बड़ा रखा है और कलर कॉम्बिनेशन भी यूनिक रखा है। तो अगर आपको बेसिक कलर कॉम्बिनेशन से चाहिए तो आप ये सारी वीडियोस देख सकते हैं जो मैंने आपको पहले बताया है। इस सीरीज़ में मेरा फोकस है कि मैं आपको ड्रॉ करके और फिर पेंट करके बताऊं, ताकि आप आगे design ड्रॉ कर सकें, क्योंकि आप लोग हमेशा हर वीडियोस में लगभग पूछते हैं क्या मैंने design कहाँ से बनाया है, क्या मैं किसी बुक से बनाती हूँ। तो मैं किसी भी बुक से नहीं बनाती हूँ, ये सारी मेरी पर्सनल designs हैं। तो इसलिए मैं आपको ड्रॉ करके फिर उसको पेंट करके स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी, ताकि आपको पेंट करना भी आ जाए, स्टेप्स भी समझ आ जाए और ड्रॉ करना भी। और फिर मैं आपको उस design को एक्सपेंड करके दिखाऊंगी कि कैसे आप इस चीज़ को बढ़ा सकते हैं, कैसे आप design अपनी बना सकते हैं, ठीक है। और अगर आप fabric painting के फील्ड में न्यू हैं और अभी आपको स्क्रैच से सीखना है, आपको सिंपल शेडिंग सीखनी है, सिंपल फ्लावर बनाना है, तो इसके लिए आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना। मैं पहले ही beginners course बना चुकी हूँ जिसमें मैंने सिंपल फ्लावर को आपको पेंट करके दिखाया है, उसमें क्या है मैंने आपको ड्रॉ करके दिखाया है और बहुत ही इजी शेड रखा है कि कोई भी कर लेगा। अगर आपके बच्चे भी छोटे हैं, आप उनको सिखाना चाहते हैं painting, तो भी आप वो सारी वीडियोस दिखा सकते हैं। या आप fabric पे करिए या फिर आप पेपर पे करिए, वो बस थोड़ा सा मटेरियल का डिफरेंस होता है, बट शेडिंग का प्रोसेस तो वही होता है। तो अगर आपको ये सारी बेसिक प्रॉब्लम है तो आप वो वाली प्लेलिस्ट ऑन करें, उसके वीडियोस वन बाय वन ध्यान से देखें। आपकी सारी जो क्वेरीज़ हैं मैंने उसमें कवर की हैं, उसमें मैंने आपको इजी शेड बताया है, ब्रश के बारे में बताया है, मीडियम के बारे में बताया है, कपड़े के बारे में बताया है। और जैसे जैसे आप लोगों का क्वेश्चन था मैं उसमें बताती चली गई थी, तो अभी मुझे उतना याद नहीं है, लेकिन अगर आप देखेंगे तो वो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है।
अच्छा, अब हम यहाँ ध्यान देंगे। देखिए मैंने इतना पेंट कर लिया है, अब मैं इसको शेड कर रही हूँ, ठीक है। डार्क शेड कर रही हूँ तो कौन सा कलर यूज़ कर रही हूँ, मरून कलर यूज़ कर रही हूँ। मैं, मैंने चारों कलर ऐसे रख दिया है साथ में ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो कि कौन सा कब यूज़ किया मैंने, ठीक है। अब आप कलर की क्वांटिटी देख रहे हैं कितनी कम है, ठीक है, बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। आप देखिए मैं किस तरीके से ब्रश में कलर ले रही हूँ, ठीक है, बहुत ही लाइट हम लेंगे। देखिए ये सारी वीडियोस में मैं आपको बहुत ही यूज़फुल टेक्निक बता रही हूँ, जो अगर आप इसके बारे में जानते होंगे तो आपकी painting बहुत ही अच्छी हो जाने वाली है। और ये मैं आपको एज ए वीडियो अवेलेबल कर रही हूँ ताकि आप कहीं भी देख के सीख सकें। बस इसमें क्या है कि आपको सीखने का एक आपके अंदर होना चाहिए और आप प्रैक्टिस करेंगे अगर तो आपको बहुत ही अच्छे से आ जाएगी। मैं अपने साइड से बस यही कर सकती हूँ कि मैं आपको सिखा सकती हूँ। वीडियोस मैंने डाल दी क्योंकि मैं क्लास नहीं ले सकती, मेरे पास टाइम नहीं है। आपको क्या करना है, इसको कंप्लीट वॉच करना है। सबसे पहले अगर आप कंप्लीट वॉच नहीं कर पा रहे तो आप सीख कैसे पाएंगे। तो आपको कंसंट्रेशन के साथ इसको वॉच करना है और उसके बाद प्रैक्टिस करना है। अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को भी इन्फॉर्म करिए जो fabric painting में इंटरेस्टेड हैं कि वो भी हमारे साथ क्लास ज्वाइन करें और step by step flower painting सीखते जाएं।
अच्छा, आप देखिए इसमें आप Round Brush भी यूज़ कर सकते हैं और फ्लैट भी। तो अगर आप राउंड यूज़ कर रहे हैं तो थ्री या फोर नंबर यूज़ करिए, फ्लैट यूज़ कर रहे हैं तो टू नंबर यूज़ करिए, ठीक है। और अगर आपको फ्लैट और Round Brush में प्रॉब्लम है, मैं कौन सा ब्रश यूज़ करती हूँ, ये सारी चीज़ें, तो मैंने इस पर फ्लैट वर्सेस राउंड पे वीडियो बनाई है, ये वाली, आप इसको देख सकते हैं, आपकी सारी कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगी। तो आपने देखा है स्टेप बाय स्टेप अगर आप पेंट करेंगे तो आप कितना ही ब्यूटीफुल रोज़ ड्रॉ करके पेंट कर सकते हैं। अब लास्ट की हमारी दो पेटल बची है जिसको पेंट करना मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है, क्योंकि जब हम इस, इन दोनों को पेंट कर लेते हैं तो हमारे जो रोज़ का लुक है वो कंप्लीट दिखता है, बहुत ही प्यारा सा, क्यूट सा। तो ये मैं देखने के लिए मुझे ये बहुत अच्छा लगता है जब मैं इसको पेंट करती हूँ। तो देखिए सबसे पहले ऑरेंज कलर मैंने फिल किया था, नीचे से मैं लगाऊंगी रेड कलर, उसको ऊपर के साइड पे शेड करूँगी और अच्छे से ब्लेंड करूँगी। बाद में बहुत ही हल्का मरून लूँगी और शेड दे दूँगी क्योंकि मुझे डार्क चाहिए। सेम इसी प्रोसेस से हम अपनी सेकंड पेटल को भी पेंट करेंगे।
और हमारा रोज़ जो है वो पेंट हो चुका है। आपको ये रोज़ कैसा लगा कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए। और अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक करें, क्योंकि लाइक काउंट देख के मुझे मोटिवेशन मिलता है नेक्स्ट वीडियो बनाने का। और नेक्स्ट वीडियो में आप कौन सा फ्लावर देखना चाहते हैं ड्रॉ करके पेंट करूँ मैं, वो कमेंट में ज़रूर लिखिए। देखिए मैंने रोज़ ड्रॉ किया और पेंट कर लिया। अब मैं इसमें लीव ऐड कर रही हूँ। तो मैंने पत्तियाँ बनाई हैं, अभी मैं ड्रॉ कर रही हूँ। देखिए बहुत ही सिंपल सी हम लीव बनाएंगे। इसमें मैं आपको दिखा रही हूँ कि आप एक सिंगल रोज़ को कैसे एक design में चेंज कर सकते हैं, कैसे आप उसमें चीज़ें ऐड करते हैं, ठीक है। तो ये हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे, आपको वीडियो कंप्लीट वॉच करना है। देखिए ये वाली लीव जो है ना वो मैंने कर दी थी, तो फिर अब मैं आपको नेक्स्ट वाले एक्सप्लेन करके बताऊंगी। एक आपको एग्जाम्पल मिल गया कि इस तरीके से हमें शेड करना है, ठीक है। अब उसमें देखिए आप ऊपर के साइड पे हम लगाएंगे वाइट, देन हम ग्रीन कलर लगाएंगे, अच्छे से ब्लेंड करेंगे। और फिर नीचे के साइड आपको पता है कि मैं क्या करने वाली हूँ, अगर नहीं पता है तो देखिए अभी मैं इसको करूँगी शेड डार्क सैप ग्रीन से। ये बहुत ही सिंपल वे है लीफ को ब्यूटीफुली पेंट करने का। मैंने इसको अक्सर आपको बताया वीडियोस में, क्योंकि ये अच्छा भी लगता है और आप इसको ईज़िली सीख सकते हैं। ये एकदम बेसिक नहीं है, बेसिक से थोड़ा सा ऊपर है, क्योंकि एकदम जो बेसिक वाला है वो तो मैंने आपको beginners class 1 क्लास 2 में बताया है। तो अब हमारी लीव जो है वो पेंट हो गई। इसको हम कनेक्ट करेंगे ज़ीरो नंबर के ब्रश से। सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप इसको जिस तरीके से हमने ड्रॉ किया था उसी तरीके से उसी लाइन पे हम इस तरीके से आउटलाइन करेंगे कि वो आपस में कनेक्ट हो जाए। और उसके बाद डालेंगे नस।
देखिए, अब इसका लुक कितना चेंज हो गया। ये करने के बाद अब मैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ जाऊंगी और मैं इसमें ड्रॉ कर रही हूँ नीचे के साइड पे design. तो आप देखिए, नीचे के साइड पे मैंने स्टेम ड्रॉ की और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पत्तियाँ, लीव ऐड कर रही हूँ। अच्छा, देखते हैं कि आप इस साइड तो मैंने लीव ऐड की, अब मैं नेक्स्ट साइड क्या ऐड करूँगी, गेस करिए। देखते हैं कि आपका गेस सही है या गलत। तो अब मैं नेक्स्ट साइड ऐड करने वाली हूँ एक कली। तो आप लोग का गेस हो गया है गलत, क्योंकि ज़्यादातर आप लोगों ने सोचा होगा या तो मैं एक और फ्लावर ऐड करूँगी या लीव। तो मैंने इसमें आपको एक कली ऐड करके बताया है, क्योंकि मैं इसको आपको पेंट करना भी बताऊंगी बहुत ही अच्छे से। ज़्यादातर मैंने देखा है कि लोग इस कली को बहुत ही गलत तरीके से पेंट करते हैं, उसका लुक पूरा ख़राब हो जाता है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आप इसको सही तरीके से पेंट कैसे कर सकते हैं। अब हम स्टेप बाय स्टेप अपनी लीव को पेंट करेंगे उसी तरीके से जैसे मैंने अभी आपको ऊपर एक्सप्लेन किया है। तो जल्दी से मैं इसको पेंट कर लेती हूँ ताकि हम इसका कंप्लीट लुक देख पाएँ। इस तरीके से हम बहुत ही स्मूथली स्टेप बाय स्टेप अपनी लीफ को पेंट कर लेंगे। I hope कि आपको ये समझ आ रहा होगा और बहुत पसंद आया होगा। वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और कमेंट में मुझे बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लग रही है।
देखिए हमारी जो लीव्स हैं वो पेंट हो चुकी हैं। अब मैं वन नंबर का ब्रश लूँगी और स्टेम को पेंट कर रही हूँ। और स्टेम को पेंट करने के बाद ही मैं जो कली का ग्रीन पार्ट है उसको भी पेंट करूँगी। ध्यान से आपको देखना है, तभी आपको समझ आएगा। और अगर आपने वीडियो स्टार्टिंग से देखी होगी तो आई होप कि आपको इसमें बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। और अगर आपने स्टार्टिंग से नहीं देखी है, बीच बीच में से देखी है, तो जाइए स्टार्टिंग से वीडियो देखिए ध्यान से, तब आप बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से सीख सकते हैं। अब ध्यान से देखिए कि मैं किस तरीके से कली को पेंट कर रही हूँ। ये जो हमारी चीज़ें हैं, जो हम छोटी छोटी सी डिटेल होती है ना, वो इम्पॉर्टेंट होती है। आप देखिए मैं सैप ग्रीन यूज़ करूँगी, मैंने कलर ना साइड पे रखा है तो आप लोग प्लीज़ बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होइएगा, ध्यान से देखिए। एक ग्रीन कलर है लीव ग्रीन, एक सैप ग्रीन और वाइट है, ठीक है। बॉटल आपको साइड पे दिख रही है, यही कलर यूज़ किया है मैंने। जो जो कलर मैं यूज़ कर रही हूँ मैंने साइड पे रखा है, बिल्कुल भी आपको ऐसा नहीं होना कि कौन सा कलर, सेम ही कलर यूज़ कर रही हूँ। और प्रीवियस वीडियो में किसी ने पूछा था कि ट्यूलिप को पेंट करने के लिए लाइट ब्राउन चाहिए, तो नहीं, जो ब्राउन आता है आप उसी को यूज़ करिए, क्वांटिटी कम यूज़ करिएगा, ठीक है। तो आपने देखा कि कैसे हम एक सिंगल फ्लावर को ड्रॉ करके design बना सकते हैं। तो मेरी ये कोशिश है कि मैं आपको ड्रॉ करके बताऊं कि आप design कैसे बना सकते हैं, और आप मेरी इस कोशिश में मदद करिए और जो लोग इंटरेस्टेड हैं उनके साथ शेयर करिए। नेक्स्ट वीडियो में कौन सा फ्लावर देखना चाहते हैं कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ न्यू वीडियो में न्यू design के साथ। Till then take care, bye bye.